देखो गाइस, आप लोगों के लिए मैंने एक Discord सर्वर बनाया है जहाँ पे आप लोग अपने डाउट्स और कोई भी प्रॉब्लम या फिर बग्स आते हैं तो आप लोग वहाँ पे ग्रुप में जाके पूछ सकते हो या फिर एक दूसरे का हेल्प करके साथ में ग्रो कर सकते हो, ठीक है। तो यहीं पे रिएक्ट के जो सर्वर पे मुझे एक आया राय भाई की तरफ से क्वेश्चन कि मेरा यहाँ पे ये वाला एरर आ रहा है और सही से वर्क नहीं कर रहा है। तो अगर आपको भी सही से क्वेश्चन पूछना है तो आपको सारे स्क्रीनशॉट प्रोवाइड करने चाहिए, जैसे कि राय भाई ने यहाँ पे किया है। और आप देखो यहाँ पे सारे उन्होंने स्क्रीनशॉट दिए और इन स्क्रीनशॉट से मुझे पता नहीं चल पा रहा था क्या एग्जैक्ट प्रॉब्लम है। तो इस वजह से मैंने बोला कि आप Github का मुझे एक्सेस दो जहाँ पे आपने कोड को रखा है, तो उन्होंने मुझे एक्सेस दिया है। तो चलिए थोड़ा सा एरर देख लेते हैं कि क्या आया है। तो एरर बेसिकली यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे रेंडर मेथड चेक करो, ट्रांजैक्शन पेज में कुछ एरर होगा, ठीक है। तो और यहाँ पे एक एरर का स्ट्रिंग भी दिया है, तो इसको पढ़ के आपको कुछ बेसिक आइडिया लग जाएगा। तो हमें एरर कहाँ पे, कौन से आ, मतलब पेज पे है, ट्रांजैक्शन पेज, यानी इस कंपोनेंट में है ट्रांजैक्शन पेज। तो वो तो हम लोग सही जगह पे आ चुके हैं। और यहाँ पे आप देखो कि स्ट्रिंग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा है, लेकिन हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास करें। तो हम लोग कोड में देखते हैं। तो इसको चेक करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप लोग एक एक करके कंपोनेंट को हटाओ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि क्या इशू है। तो अगर मैं इस चीज़ को टैब पैनल को हटाता हूँ तो क्या एरर गया, नहीं गया। उसी तरीके से टैब लिस्ट को हटाता हूँ, फिर चेक करते हैं क्या एरर गया, नहीं गया। तो इस टैब्स को हटाते हैं और इस टैब्स को भी यहाँ से हटा देते हैं। तो अब चेक करते हैं, पेज को रिलोड करेंगे तो यहाँ पे एरर जा चुका है, यानी ये टैब्स में ही कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो टैब्स में क्या गड़बड़ है हम लोग थोड़ा कोड को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो जो हमारा वेरिएबल है वो भी सेम हो गया, जो कंपोनेंट आ रहा है चक्रा का टैब्स और यहाँ टैब्स दोनों में सेम हो गया। तो जब भी आप लोग वेरिएबल यहाँ पे यूज़ करोगे ना तो आपको यहाँ पे कैमल केस का यूज़ करना है। तो कैमल केस कुछ ऐसा होता है, जैसे कि आ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ अंशु राज, ठीक है, ये मेरा नाम है। उसी तरीके से चैनल नेम अगर कैमल केस में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, do some Coding, ठीक है। तो ये कैमल केस में आपको वेरिएबल लिखना है, कैपिटल शुरू में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम लोग फिक्स कर देते हैं, तो इसको कर देते हैं स्मॉल टैब्स, ठीक है। और इस टैब्स को हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। तो पहले क्या हो रहा था कि ये जो टैब है वो यूज़ हो रहा था ये वाला, और डेटा सही से आ नहीं रहा था। मुझे लगता है प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा और ये रिएक्ट का इंपोर्ट अप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसको हटा देते हैं। तो देखो हमारा यहाँ पे सब कुछ डेटा शो हो रहा है। तो एकदम बेसिक सा इशू था। तो इस तरीके से राय भाई का इशू सॉल्व हो गया। तो अगर आपका भी इशू आता है तो आप जाओ के ग्रुप में कमेंट करो और बाकी लोग भी आपकी हेल्प करने के लिए रेडी रहेंगे। और ये अभी फ़िलहाल ज़्यादा लोग नहीं आए तो मैं एक्सपेक्ट करूँगा जल्दी जल्दी इसमें कम्युनिटी ग्रो हो जाए और ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़े ताकि एक दूसरे का प्रॉब्लम लोग सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। और इस जो भी सर्वर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके ज़रूर से ज्वाइन कर लेना।